कि ना नेक्स्ट कुश्चन इस यहां पर कुछ डेटा दिया हुआ है प्रिंसिपल दी रेट दिया टाइम दिया और पूछा गया है कुश्चन को आप पूरा स्वाल करेंगे तो कम से कम दो से तीन मिट लगा लेंगे तो पहले स्कूल वाली मैटड देखते हैं और फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाली मैधड देखते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है सिंपा कमोडेंट इसका पी वन प्लस आर बाई हंड कि पावर टी यह हमारा अमाउंट होता है और अमाउंट का फॉर्मूला एक हमने पढ़ा था इंट्रेस प्लस पी इंट्रेस हो जाएगा ए माइनस पी तो इसको मुझे एंट्रेस बनाना है कंपोनेंटेस तो मैं यहाँ पर सी आई लिग दूंगा और यहाँ मैनस कर मैंने यह फॉर्मूला मना है c i का और si का फॉर्मूला किया होता है इसमें से हमको पूरे को यहाँ पर लिकालना किया है c i minus si c i minus si तो यहाँ पर si का पूरा फॉर्मूला हम t into r into t upon 100 करेंगे और यहाँ पर value put करके इसको solve करना start करेंगे 2000 1 plus r हमारा 5 by 100 power 2 minus 2000 minus यहाँ पर 2005 into 2 upon 100 और इसको अगर आप solve करेंगे बंजा 20 है ना यह हो गया 2000 into 21 by 20 21 by 20 और पूरे में से 2000 का यहाँ माइनस हमें करना ही पड़ेगा और यह आ जाएगा हमारा 200 आ जाएगा इतना हुआ नाव अगर आप इसको solve करेंगे तो और फूर से 20 करेंगे 5 आजाएगा यहाँ पर 2 into 4 तो यहाँ पर 5 आजाएगा और यह हो जाएगा 21 into 21 441 441 into 5 441 into 5 तो यह आ गया 2205 यह मैंने इतनी पूरी टम को केलोट केटे 2205 लेगा माइनस 2000 और पूरे में से 200 माइनस करेंगे तो यह आ गया 205 माइनस 200 एंजर आएगा 5 रूपीज यह हमें करना है स्कूल में और अब हमें एक्जाम में क्या करना कम्प्रीट एक्जाम में फॉर्मूला होता इसका फॉर्मूला था अब पी आर पाई हंड्रेड की पावर एन पी क्या है 2000 और क्या है 5 बाई हंड्रेड की पावर टू ओके आपको दिखे रहा होगा एंसर से मारा है तो जो शॉट्री के इसको करने की वह यह फॉर्मूला है इस फॉर्मूल से लिकालते हैं आपर कंपाउंड इंड्रेस्ट माइनस सिंपल इंड्रेस्ट यह आप याद रगिएगा यह आपको काम आ सकती एक्जाम में अगर इतना लंबा की करने से बचना है तो आप इसका यूज कर सकते हैं ओके हम अगले वीडियो में कुछ और कोश्यन लेखते हैं यह शुर्ण